Hello students, Jagriti online classes पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे class 9 chapter 11 that is construction. Construction का मतलब है यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंगल्स को कंस्ट्रक्ट करेंगे with the help of compass. Compass की मदद से आप कैसे ड्रॉ करोगे। तो देखिए क्लास, इसमें हम कैसे करेंगे। First thing, don't use the protector here, हमें यहाँ पे प्रोटेक्टर को यूज में नहीं लेना है, ठीक है क्लास। तो देखिए कैसे करेंगे। हमारे पास जैसे यहाँ पे कंपास होगा, तो सबसे पहले देखिए बेटा, सबसे पहले हम बात करते हैं कि सर लाइन क्या होती है। Line is a straight line, एक स्ट्रेट लाइन होती है जिसका ना एंडिंग पॉइंट होता है ना ही स्टार्टिंग पॉइंट होता है। तो उसको हम कैसे ड्रॉ करेंगे, देखिए दिस इज अ लाइन, ये ना इसका स्टार्टिंग पॉइंट है ना इसका एंडिंग पॉइंट है, ठीक है। So this will called as a line, ये क्या कहलाएगी आपके लाइन। अब बात करते हैं हम रे। रे क्या होता है, जिसका स्टार्टिंग पॉइंट होता है और एंडिंग पॉइंट नहीं होता, तो ये क्या कहलाएगी आपके रे। ये क्या कहलाएगी, रे। ओके, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जो सबसे इंपॉर्टेंट, यहाँ पे हम आर्क बहुत कट करेंगे। आर्क का मतलब क्या होता है, देखिए बेटा, आ, एक सेकेंड, जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ पे एक लाइन दे रखी है, अब मुझे इस पॉइंट पे एक आर्क कंस्ट्रक्ट करनी है। क्या कंस्ट्रक्ट करनी है, आर्क। आर्क हम एंगल बनाने के लिए काफी बार यूज में लेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम हमारा जो कंपास होता है, कंपास का जिसका दो पॉइंटेड वन, एक होता, एक जगह होता है पॉइंटेड वन और एक होती है पेंसिल, ध्यान रखना, एक होता है पॉइंटेड वन और एक होती है पेंसिल। तो हम पॉइंटेड वन जो जिसे हम चुभाने के लिए, कभी चुभाना नहीं बट कहते हैं कि चुभाने के लिए इसको यूज में लेते हैं, इसको यहाँ रखेंगे and we will going to draw the arc in this manner. हम इस तरह से आर्क को बनाएँगे, ठीक है, ओके। अब एक चीज आती है कि सर ये तो मेरा सेंटर है, यहाँ पे जीरो डिग्री लेना है और यहाँ पे क्या लेना है, ओके। तो देखिए बेटा, बच्चों काफी बार डाउट होता है कि सर जीरो डिग्री यहाँ पे लें या यहाँ पे लें, ये हमारे पास काफी बार एक सवाल रहता है। तो देखिए क्लास, उसके लिए आपको क्या करना है, अगर मान लीजिए आपके पास एक लाइन है, ये आपके पास एक पॉइंट है, अब मैंने आपको कहा यहाँ पे आपको एक आर्क ड्रॉ करनी है, तो हमेशा ध्यान रखना जिस तरफ हमारे ये लाइन सेगमेंट या रे है वो जीरो डिग्री होगा, ये वाला पॉइंट कितना होगा, जीरो डिग्री। उससे आगे बढ़ते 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 ये कितना हो जाएगा, 180 डिग्री, ठीक है। इस चीज का आप हमेशा ध्यान रखना, हमारा आर्क शुरू कहां से होती है, जिस तरफ हमारी ये लाइन सेगमेंट जा रही है। और अगर एक बच्चा कहता है कि सर हमने तो इसको ऐसे ड्रॉ करा, यहां पे ड्रॉ किया, तो अब बताइए जीरो डिग्री, तो अब आप जहां चाहे वहां जीरो डिग्री ले सकते हो। आप किस तरफ जीरो डिग्री ले, अब मान लीजिए अगर आपका फिगर इस तरफ ड्रॉ हो रहा है, अगर आपका फिगर इस तरफ तो take is this one as zero degree. आप इस, और अगर फिगर आप इस तरफ बना रहे हो तो take this one as zero degree, ये अपना 180 में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ आया क्लास? अगर आपको इस तरफ ड्रॉ करना है और इस तरफ ड्रॉ नहीं करना है, ठीक है। अब हम बाकी जैसे एंगल्स को ड्रॉ करेंगे तो हम खुद उसको आगे सीखते रहेंगे, ठीक है। So now we are heading for the exercise 11.1, question number 1, construct an angle of 90 degree. 90 degree का एक एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। क्या? 90 डिग्री। तो 90 डिग्री का एंगल कैसे कंस्ट्रक्ट ड्रॉ करते हैं? तो देखिए बेटा, सबसे पहले we will going to take a construct an angle of 90 degree at the initial point of the given ray. Okay, तो हमें क्या बनानी है? रे बनानी है। तो देखिए क्लास कैसे ड्रॉ करेंगे। First of all we will going to draw a ray. मैंने एक रे बना दी, ठीक है, ओके। ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट और वो उसका आगे चलती रहेगी। ये मेरी रे है। मुझे इस पॉइंट पे क्या बनाना है? 90 डिग्री एंगल बनाना है। क्या बनाना है? 90 डिग्री एंगल बनाना है। तो देखिए क्लास इसको कैसे ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस पॉइंट पे एक आर्क ड्रॉ करेंगे। क्या ड्रॉ करेंगे? 180 डिग्री की आर्क ड्रॉ करेंगे। तो कैसे, देखिए ये हमने 180 डिग्री की आर्क ड्रॉ कर दी। 180 डिग्री को मार्क करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब मेरी अगर रे इस तरफ है तो मैं इसको 0 डिग्री इधर ही कंसिडर करूंगा। आप मेरे लेक्चर में इसको यहीं पे ध्यान रखें, जिस तरफ हमारी रे जा रही है उसी तरफ 0 डिग्री कंसिडर करना है, ठीक है क्लास। तो ये हो गया मेरा 0 डिग्री। अब देखिए, अब आप लोग क्या करना, अब आपने जो कंपास ड्रॉ किया है ना, अब आपका पॉइंटेड वन और उस रेडियस को चेंज नहीं करना है। क्या? रेडियस को चेंज नहीं करना है। और विद द सेम रेडियस ये मेरे आर्क ड्रॉ कर दी मैंने। ये एंगल कितना हुआ बेटा? 60 डिग्री। ये फिक्स होता है, ध्यान रखना क्लास। मैंने शुरुआत में जिस रेडियस की ये 180 डिग्री वाली आर्क ड्रॉ करी थी, taking any radius draw an arc, फिर उसी रेडियस से मैंने 60 डिग्री की आर्क कट की है। कितनी? उसी रेडियस से मैंने 60 डिग्री की आर्क कट की है। Is it fine? Okay. फिर, फिर मैं क्या करूंगा, विद द सेम रेडियस अब मैं अपने जो पॉइंटेड वाला, जो तीखा वाला कंपास है उसे कहां रखूंगा, यहां पे, और एक और आर्क ड्रॉ कर दूंगा।
एक और आर्क ड्रॉ कर दी। तो ये हो गया 60 डिग्री, ये हो गया 120 डिग्री, ये कितना हो गया 120 डिग्री। अब अगर मैं यहाँ पे रख के एक और आर्क कट करूँ, एग्जैक्ट 180 पे कट करेगा। ठीक है क्लास, बस रेडियस चेंज मत करना। ठीक है, यहाँ तक मैंने रेडियस चेंज नहीं की, ये मेरा बन गया 60 डिग्री और ये मेरा बन गया 120 डिग्री। अब मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं जो आपको आगे भी काम आने वाली है। उसमें क्या करना है क्लास, देखिए जब भी आपको 60 डिग्री एंड 120 डिग्री दोनों को ऐड करके डिवाइड बाय टू कर दो, दोनों का एवरेज ले लीजिए, मीन ले लीजिए। ठीक है, तो कितना आएगा मेरे पास 180 degree divided by two is equal to 90 degree. तो एक चीज ध्यान रखना, अगर हम किन्हीं दो एंगल से, किसी दो एंगल से अगर उन दोनों का एवरेज लेके एवरेज लेते हैं तो जो वैल्यू आएगी वह एंगल उन दोनों एंगल से बनेगा। जैसे देखिए ये मेरे पास 60 डिग्री है और ये मेरे पास 120 डिग्री है। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं रेडियस चेंज कर सकता हूं, अब मैं रेडियस चेंज कर सकता हूं। अब मैंने मान लीजिए यहां पे रख के ये आर्क कट की, यहां पे रख के ये आर्क कट की, एक 60 डिग्री से ड्रॉ करी और एक 120 डिग्री से ड्रॉ करी। कहां से ड्रॉ करी? एक 60 डिग्री से और एक 120 degree. Always consider this as a pointed one. ये जो मेरा थंब है, आप इसे क्या कंसिडर करोगे? आपको इसे कंसिडर करना है पॉइंटेड। जो ये पेंसिल है, ये कंपास का ये पॉइंटेड वन है और ये पेंसिल है। तो देखिए क्लास, अब मैंने क्या किया, ये मेरा पॉइंट यहां कट कर रहा है, तो मैं क्या करूंगा, इसको इसको मैंने ज्वाइन कर दिया। इस पॉइंट को मैंने दोनों के आर्क, दोनों आर्क के इंटरसेक्शन को ज्वाइन कर दिया। So class, this is my 90 degree, ये मेरा 90 डिग्री बन गया है। अब आपको इसको अगर चेक करना है तो आप प्रोटेक्टर की हेल्प से, डी की हेल्प से इसे मेजर कर सकते हैं और आपको पता चल जाएगा ये 90 डिग्री है। ठीक है, एक बार हम वापस रिवाइज करते हैं कैसे बना सर, देखते हैं। सबसे पहले मैंने एक रे ड्रॉ की, ओके, ठीक है। फिर उसके बाद उसके बाद मैंने क्या किया, यहां पे एक आर्क ड्रॉ की। अब इस आर्क की रेडियस चेंज नहीं करनी है। यहां से मैंने बनाया 60 डिग्री, ये बनाया 120 डिग्री। ठीक है, ये 60 डिग्री फिक्स है, ये 120 डिग्री फिक्स है। अब आप रेडियस चेंज कर सकते हो अपने कंपास के। अब हम क्या करेंगे, एक 60 डिग्री से आर्क कट करेंगे और एक 120 से ऊपर की तरफ ड्रॉ करेंगे। फिर हम इस लाइन को यहां से इसके इंटरसेक्शन को ज्वाइन कर देंगे। ठीक है क्लास, तो ये बन गया मेरे 90 डिग्री। ये एंगल कितना बना? ये एंगल बिल्कुल स्ट्रेट बनेगा, ये एंगल बिल्कुल स्ट्रेट बनेगा and this will called as your 90 degree. इसको अगर आपको चेक करना है तो आप अपने प्रोटेक्टर की हेल्प से जब चेक करोगे तो ये एग्जैक्ट 90 डिग्री बनेगा। ठीक है, अब थोड़े बेसिक पॉइंट्स की बात करते हैं। देखिए क्लास, अगर आपको जैसे कंपास पहली बार, वैसे तो आपने यूज ले रखा होगा, एक चीज हमेशा ध्यान रखने का, the pencil which you are using should be sharpened, बिल्कुल शार्प होनी चाहिए, तीखी होनी चाहिए और कंपास से बड़ी नहीं होनी चाहिए। Try to take the pencil the size of this your finger, इससे बड़ी आप पेंसिल यूज ना लें, अदरवाइज आप जब यूज में लोगे वो आपके टच होगी और वो थोड़ी सी वैल्यू को चेंज कर देगी। और एक बार ये करना, एक बात और कि जो आप कंपास यूज में लेते हैं प्लीज जस्ट चेक वो थोड़ा टाइट होना चाहिए, ऐसा भी नहीं बिल्कुल लूज हो, वो रेडियस अपने आप चेंज हो रही है तो आपका आंसर बिल्कुल गलत हो जाएगा। ठीक है class, now we are heading for the next question. Next question हमें क्या कहता है, construct an angle of 45 degree at the initial point of the given ray and justify the construction. अब देखिए क्लास, अब मुझे एंगल बनाना है किसका, 45 डिग्री का। किसका बनाना है, 45 डिग्री। तो मुझे एक बार थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज लीजिए और देखिए क्लास, मैंने आपको बताया था कि नाइन फोर्टी फाइव का डबल क्या होता है, पहले ये देखो 45 का डबल क्या होता है, 90। तो अगर मैं ऐसा करूं 90 plus 0 divided by 2 is equal to 45 degree, तो एक एंगल 90 डिग्री से और एक 0 डिग्री से, तो उसके पहले मुझे क्या बनाना पड़ेगा, 90 डिग्री बनाना पड़ेगा, यस और नो। तो पहले मैं एंगल बनाता हूं 90 डिग्री का, किसका बना रहा हूं, 90 डिग्री का। तो देखिए क्लास, सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एक रे ड्रॉ करता हूं। ये मैंने एक रे ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, मुझे इस पॉइंट पे क्या बनाना है, एंगल 45। तो 45 बनाने से पहले मैं बनाऊंगा 90 डिग्री का, ठीक है। ये मेरी रेडियस अब मैं फिक्स रखूंगा, जो रेडियस मैंने ली है, तो ये बना मेरा 60 डिग्री, ये बना मेरा 120 डिग्री, ठीक है। ये मेरा बन गया 60 डिग्री, ये बन गया मेरा 1, ये फिक्स है बेटा, इस पे कभी डाउट मत करना सर पहली आर्क से 60 डिग्री कैसे बना, आप मेजर करके देख लिया। अगर आपने रेडियस सेम लेके आर्क कट की है तो आपका एंगल 60 डिग्री आएगा। फिर 60 डिग्री के ऊपर रख के, 60 डिग्री के ऊपर रखकर अगर आप दूसरी आर्क ड्रॉ करते हो तो वो आपकी 120 डिग्री बनेगी, ठीक है क्लास। अब मैंने क्या किया, 60 डिग्री के ऊपर रखे एक आर्क ऊपर और नाइन वन ट्वेंटी के ऊपर रखे एक आर्क ऊपर खींची, तो ये मेरे बन गया।
ये बन गया मेरे 90 डिग्री। ये एंगल कितना बन गया मेरे 90 डिग्री। अब मेरा सवाल था कि सर मुझे तो बनाना है 45 डिग्री, कितना बनाना है 45 डिग्री। तो देखिए क्लास, इसके लिए मैंने क्या बताया, 90 डिग्री और 0 डिग्री। 0 डिग्री कहाँ होता है मेरा, 0 डिग्री होता है मेरा यहाँ पे, और 90 डिग्री मेरा होगा यहाँ पे। एक चीज और, जो भी एंगल आप कंसिडर करते हो, कुछ बच्चे गलती से क्या करेंगे 90 डिग्री यहाँ पे ले लेंगे, अरे यहाँ मत ले लेना, गलती हो जाएगी, ध्यान रखिए क्लास। एंगल हमेशा इस आर्क के ऊपर होंगे। जो ये आर्क अपन ड्रॉ करते हैं ना, तो अगर 0 डिग्री लेना है यहाँ लेना है, 60 लेना है तो यहाँ लेना, 120 लेना है तो यहाँ लेना, और 180 लेना है तो यहाँ लेना, ठीक है। अगर 90 डिग्री भी लेना है, जैसे मेरा ये एंगल यहाँ बना, तो 90 डिग्री यहाँ पे कंसिडर करना, ना कि यहाँ पे। कहाँ कंसिडर करोगे, यहाँ पे, ठीक है क्लास, ओके। अब मुझे एक आर्क बनानी है 0 डिग्री से और एक आर्क बनानी है 90 डिग्री से, तो थोड़ा सा कंपास को ओपन करें, फिर क्या करना, देखिए क्लास, एक आर्क तो आपकी कट होगी 0 डिग्री से और एक आर्क आपकी कट होगी 90 डिग्री से। कहां से कट हो गई, एक हो गई 0 डिग्री से और एक हो गई 90 डिग्री से। दोनों कहां इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यहां पे। जस्ट ज्वाइन these lines, इसको यहां पे ज्वाइन कर दीजिए। So now this is your angle as 45 degree. कितना एंगल बनेगा, 45। अब जस्टिफाई करने के लिए इसे मेजर कर लीजिए। जस्ट कंपास इसको आप डी से protractor, with the help of protractor just measure it, ठीक है बेटा। अभी मेरी बात सुनिए, अभी हम थोड़े और आगे एंगल्स का और डिस्कस करेंगे तो आपके डाउट धीरे-धीरे और क्लियर होते रहेंगे, ठीक है क्लास। अब एक चीज मेरी और सुनिए, अगर एक बच्चा बोले कि सर 45 डिग्री तो आ, जैसे मैं 60 डिग्री और 30 डिग्री का भी अगर एवरेज लेता हूं तो भी मेरे पास 45 डिग्री आएगा, यस और नो। 60 डिग्री और 30 डिग्री, 60 डिग्री और 30 डिग्री का भी अगर मैं एवरेज लेता हूं तो मेरे पास 40, 90 आ जाएगा। 90 डिवाइडेड बाय 2 कितना हो जाएगा, 45 डिग्री होगा। तो क्या इन दोनों की हेल्प से भी मैं 40, 90, 45 डिग्री बना सकता हूं? यस, वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन अभी आपको मैंने 30 डिग्री थ-, बनाना सिखाया नहीं है। आगे 30 डिग्री बनाना जब सिखा देंगे तो आप 60 और 30 डिग्री की हेल्प से भी 45 डिग्री बना सकते हो, ठीक है क्लास, ओके। तो इसके साथ हमारा क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हो गया है। Now we are heading for question number 3। Question number 3 क्या कहता है, construct the angle of the following measurement. सबसे पहले 30 डिग्री देख लीजिए, आपके कहते ही 30 डिग्री मौजूद हा-, हाजिर हो गया है। तो अब हमें बनाना है 30 डिग्री। तो सबसे पहले हम कंसेप्ट लगाते हैं, सर 30 डिग्री किसी का हाफ होता है क्या, 60 डिग्री का। 30 डिग्री से किसी का हाफ है 60 degree, and 60 degree is the easiest angle. 60 degree सबसे इजी एंगल ही बनता है। तो देखिए क्लास, सबसे पहले हम 60 डिग्री के लिए क्या कह सकते हैं कि सर 60 डिग्री प्लस 0 डिग्री, divided by 2। अगर आप किसी का एवरेज लेते हो तो इसका मतलब 0 डिग्री से और 30 डिग्री से मेरे पास कौन सा एंगल बनेगा, 30 डिग्री बनेगा। कौन सा एंगल बनेगा, 30 डिग्री बनेगा। ठीक है क्लास, तो सबसे पहले हम बात करते हैं 30 डिग्री अब कैसे बनेगा। तो देखिए क्लास, सबसे पहले हमें एज यूजुअल एक क्या बनानी है, एक रे बनानी है। हमने एक रे बना ली, ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट और ये इसका आगे पॉइंट चलता रहेगा। ठीक है, अब, अब मेरे को अगर यहाँ पे एंगल बनाना है, यहाँ पे एंगल बनाना तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक आर्क ड्रॉ करेंगे with whatever the radius you want. जितनी आपको रेडियस चाहिए उसे सिलेक्ट कर लीजिए। I hope I will suggest 2 centimetre. मैं हमेशा यही सजेस्ट करता हूं, अगर आपके हाथ में कंपास है और पेंसिल है तो please draw an arc of radius 2 centimetre. तो देखिए क्लास, आपको क्या रखना है ऑलवेज, ये मेरा क्या रहेगा, पॉइंटेड वन, ये रहेगा पॉइंटेड वन जिसे हम चुभाने के लिए यूज में लेते हैं, चुभाना मत, and this one will act as a pencil. तो देखिए क्लास, इसको यहाँ पे रख के ऐसे एक आर्क ड्रॉ कर दीजिए। ये मेरी आर्क ड्रॉ हो गई है। नाउ अगर मेरी रे उस तरफ जा रही है तो ये हो रहा है मेरे 0 डिग्री, ये कितना हो रहा है, 0 डिग्री हो रहा है, and this one will act as my 120, लेकिन मुझे 120 से कोई मतलब नहीं है। Okay, now keeping the same radius, keeping the same radius, compass में रेडियस चेंज मत कर लेना, इसलिए कह रहा हूं अच्छा कंपास लेके आना, नहीं तो किसी, आ, शॉप से ले आना, बट डोंट यूज, घर में जो पुराने वाले पड़े उनसे यूज मत लेना, खराब होते वो। ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यहां पे पुट करूंगा विदाउट चेंजिंग द रेडियस, ये हो गया मेरा 60 डिग्री, ये एंगल मेरा कितना हो गया 60 डिग्री। क्या मैं 90 डिग्री बनाऊं? अरे जरूरत किसको है, मुझे 90 डिग्री की जरूरत ही नहीं है इस बार, इस बार तो मुझे 0 डिग्री और 60 डिग्री की जरूरत है। तो 0 डिग्री मेरे ये रहा, 60 डिग्री मेरे ये रहा। ओके, अब सवाल आता है क्या 60 डिग्री को ज्वाइन करूं? अरे ज्वाइन करने की कहां जरूरत है मेरे को, ज्वाइन करने की जरूरत कहां है, मुझे फाइनली बनाना क्या है, 30 डिग्री। तो देखिए class, now listen to me, अब हमारे पास 30 डिग्री बनाना है, तो अब मैं एक आर्क 60 डिग्री से और एक आर्क 0 डिग्री से, देखिए अब एक बार आप रेडियस चेंज करना चाहते हो कर लीजिए, लेकिन एक आर्क बनाने के बाद रेडियस चेंज मत करना। Now taking the sharp one, जो आपका निडल है उसको यहां रखिए, एक आर्क यहां कट कीजिए, एक आर्क यहां कट कीजिए, एक आर्क 0 डिग्री से, एक आर्क 60 डिग्री से। ठीक है class, now just join this angle, now just join this point, इस पॉइंट को इस सेंटर से आप ज्वाइन कर दीजिए। ठीक है, so this angle will be 30 डिग्री। ये एंगल कितना बनेगा आपके? 30 डिग्री एंगल बनेगा। इज इट फाइन बेटा? यस और नो? अब देखिए, अब मेरा 30 डिग्री आप ऑब्जर्व कहाँ करोगे? यहाँ पे। अब अगर एक बच्चा कहता है सर मेरे को 45 डिग्री बनाना, मैं पहले वाला क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर सेकंड था ना वो आपको वापस कराता हूं। अब अगर उसमें एक बच्चा कहता है कि सर मुझे अब 30 डिग्री मेरा ये रहा, 60 डिग्री मेरा ये रहा, अब मुझे बनाना है 45 डिग्री, तो देखिए क्लास 30 plus 60 divided by 2 is equal to 90 by 2 is equal to 45 degree. यानी 30 डिग्री और 60 डिग्री से अगर मैं एंगल बनाता तो कितना बनेगा? 45। चलो ट्राई करते हैं, एक आर्क ये रही, एक आर्क ये रही, इन दोनों को आप ज्वाइन कर दीजिए। So this angle will be, ये बिल्कुल 60 और 30 के बीच में एग्जिस्ट करेगा, and this angle will be, this angle will be 45 degree. ठीक है क्लास, तो मैंने इसमें आपको 45 डिग्री भी समझा दिया है। ठीक है, अब थोड़ा हॉचपॉच हो जाएगा, वरना मैं तो 22.5 भी आपको इसी के अंदर समझा दूं, लेकिन थोड़ा we are heading for the next. हमारे कहाँ पेपर की कमी है, हमारे तो ऊपर करते ही पेपर नेक्स्ट आ जाएगा। ठीक है, अब मुझे बनाना है एंगल 22.5 डिग्री और 22 1 अपॉन 2। ठीक है, अब मुझे इसको कैसे बना रहा सर? 22.5 5 पॉइंट में जा रहे हैं सर, डेसिमल में एंगल्स कैसे बनाएंगे? तो देखिए क्लास बहुत इजी है, आप ऐसा कीजिए 22.5 को डबल कर दीजिए, कितना आ रहा है? 45। कितना आ रहा है? 45। तो आप 0 और 45 का एक बार एवरेज लीजिए, 0 plus 45 divided by 2 will give you 45 divided by 2, that is 22.5। तो समझ आया क्लास? इसका मतलब 0 डिग्री और 45 डिग्री, 0 डिग्री और 45 डिग्री से आपका कौन सा एंगल बनेगा? कौन सा एंगल बनेगा? दैट इज 22.5। तो सबसे पहले मैं क्या ड्रॉ करता हूं, एक रे ड्रॉ करता हूं, ये हो गई मेरे रे। अब मैंने क्या किया यहां पे, तो क्लास अब कंसेप्ट आता है कि सर हमें 45 डिग्री कैसे बनाऊं, 30 और 60 के बीच में या ना 0 और 90। मुझे हमेशा 0 और 90 के बीच में ज़्यादा सही लगता है, क्योंकि 30 और 60 में काफ़ी हॉच-पॉच हो जाता है, मतलब कैंसर थोड़ी आ, काफ़ी ज़्यादा आर्क ड्रॉ हो जाती है पास पास में। अब तो आपको अगर वो पसंद है तो आप वो ऑप्शन चूज कर लीजिए, but I am going for 0 and 90। तो मैं क्या करूंगा, विद द सेम रेडियस, ये 60, ये 120, ये मैंने 60 और 120 से आर्क ड्रॉ करी, ये मेरा बन गया 90 डिग्री। अब मेरा 90 डिग्री बना कहां पे? यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे। मेरा 90 डिग्री कहां बना है?
इस पॉइंट पे बनाया। और जीरो डिग्री कहाँ है? इस पॉइंट पे। ठीक है क्लास, मैंने ये अलग कलर का इसीलिए किया है ताकि आपको पता चले कि अब मैं नेक्स्ट आर्क कौन से पॉइंट से ड्रॉ करूंगा। ये मेरा जीरो डिग्री है और ये मेरा 90 डिग्री है। ठीक है, ओके। अब मैं क्या करूंगा, अब मुझे बनाना है कितना, 45। पहले बनाऊंगा 45, 45 का हाफ होगा 22.5। ये बात ध्यान रखना आप, क्योंकि मुझे 22.5 बनाना था। 22.5 के लिए मैंने बनाया 45, 45 बनाने के लिए मैंने पहले बनाया 90, और 90 बनाने के लिए पहले मैंने बनाया 60 और 120। ठीक है क्लास, तो देखिए मैं यहां लिख रहा हूं 60 और 60 और 120 के बीच में मेरे को मिला 90, 90 और 0 के बीच में मुझे क्या मिला 45। ठीक है, तो मैं पहले बनाऊंगा 45। तो देखिए ये मेरी आर्क है, ओके। ये मैंने दो आर्क ड्रॉ करी, कहां से, 0 से और 90 से। तो देखिए क्लास, ये एंगल बन गया मेरे 45, ये एंगल कितना बन गया मेरे 45। ओके, तो सर अब बात करते हैं 45 कहां पे आया है, एक बार देख लेते हैं। यहां पे 45 है और यहां पे 0 है और यहां पे 90 है। ठीक है, ओके। अब क्या करें सर, 45 तो आ गया, मुझे तो चाहिए था 22.5। अब 22.5 कैसे मिलेगा, 45 plus 0 divided by 2 is equal to 22.5। तो देखिए क्लास, अगर आप ऐसे लिखते हो तो आपका जो एग्जामिनर है, इन्विजिलेटर है, उसे पता चलेगा कि हाँ भाई बच्चे को पता है 60 और 120 से मेरा एंगल बनेगा 90, 90 और 0 से बनाया है 45, 45 और 0 से बनाया है 22.5। तो अब मैं एक आर्क कहां से लूंगा, देखिए एक आर्क मैं लूंगा 0 डिग्री से और एक आर्क लूंगा मैं 45 डिग्री से। एक आर्क मैंने ली 0 डिग्री से और एक आर्क ली मैंने 45 डिग्री से। तो मैं इसको जब ज्वाइन करता हूं तो ये बना मेरे 22.5। क्या बना, 22.5 डिग्री। ठीक है क्लास, तो बस ये अगर आपको याद रह गया कि सर ने क्या कंसेप्ट समझाया हमें, उस तरीके से अगर आपको ये अगर समझ आ गया तो ये भी आप इजीली कर लोगे। ठीक है, this one is the pointed one and this one is the pencil. ठीक है क्लास, ओके। नाउ अब हमें ड्रॉ करना है, हमने कौन सा ड्रॉ कर लिया, 30 डिग्री ड्रॉ कर लिया, 22.5 कर लिया। अब हम बात कर रहे हैं 15 डिग्री की। किसकी बात कर रहे हैं, 15 डिग्री की। तो देखिए क्लास 15, तो सबसे पहले बात करते हैं सर फिफ्टीन, फिफ्टीन का डबल कीजिए सर। फिफ्टीन के डबल से मुझे मिल रहा है थर्टी, तो ये तो फिक्स हो गया फिफ्टीन, जीरो और थर्टी से। तो देखिए फिफ्टीन का डबल हो गया थर्टी, थर्टी का डबल हो गया, थर्टी का डबल हो गया सिक्सटी। तो क्लास सबसे पहले बनाऊंगा मैं सिक्सटी डिग्री का, ठीक है। तो देखिए कैसे होगा ये, sixty plus zero divided by two is equal to thirty, yes और नो। सिक्सटी और जीरो से आर्क ड्रॉ करूंगा, वो मेरे को एंगल प्रोवाइड करेगा थर्टी का। फिर thirty plus zero divided by two is equal to fifteen degree. इसका मतलब थर्टी और जीरो से जब आर्क ड्रॉ करूंगा तो वो मेरे बनेगी फिफ्टीन डिग्री। कितनी बनेगी? फिफ्टीन डिग्री। तो देखिए क्लास, आइए ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले हम ड्रॉ कर, ड्रॉ करेंगे रे को। ये हमारी एक रे ड्रॉ हो गई, ओके। ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट। अब मैं बात करता हूं कि सर सबसे पहले एक आर्क ड्रॉ करनी है, आर्क ऑफ एनी रेडियस, और अगर आप पेंसिल और कंपास आपके हाथ में है तो take it as a two centimetre. मैं सजेस्ट, आप थ्री ले लीजिए, फोर ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट मैं हमेशा टू सजेस्ट, टू सेंटीमीटर सजेस्ट करूंगा। ये मेरा बन गया वन एटी डिग्री की आर्क बन गई। क्या बन गई? वन एटी डिग्री की आर्क, ओके। तो सबसे पहले कीपिंग द सेम रेडियस, वन एटी, वन एटी का जो ये आर्क ड्रॉ किया है ना, इसको ध्यान रखना, इसकी रेडियस आप सेम रखें कंपास को और सेम ड्रॉ करें सिक्सटी डिग्री। ये कितना ड्रॉ हो गया आपका? सिक्सटी डिग्री, ठीक है बेटा, ओके। अब जीरो और सिक्सटी डिग्री से क्या ड्रॉ होगा मेरा? देखिए ये पॉइंट और ये पॉइंट, इन दो पॉइंट से मैं ड्रॉ करूंगा। अगर आप सेम रेडियस रखते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और रेडियस चेंज करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये बात ध्यान रखना, एक आर्क अलग रेडियस से और दूसरी आर्क अलग रेडियस से मत ड्रॉ करना, ठीक है क्लास। तो ये हो गया मेरे अब थर्टी डिग्री। ये कितना आ गया मेरे? थर्टी डिग्री। देखिए जीरो डिग्री और सिक्सटी डिग्री से अगर मैं ड्रॉ करूंगा, जीरो डिग्री और सिक्सटी डिग्री से मैं ड्रॉ करूंगा तो मेरे बनेगा थर्टी डिग्री, ठीक है। तो अब मेरे कितना आ गया ये थर्टी डिग्री आ गया, ठीक है। मैंने आपको बता रखा है कि हमारे जो एंगल आते हैं वो कौन से आते हैं, इस आर्क पे आते हैं। ऐसा क्या नहीं यहाँ पे ले लो, यहाँ पे कहीं और मत ले लेना, ठीक है क्लास, ओके। अब मैं बात कर रहा हूँ फिफ्टीन डिग्री की। तो फिफ्टीन डिग्री के लिए मुझे क्या चाहिए? जीरो डिग्री और थर्टी डिग्री। तो जीरो डिग्री ये रहा और थर्टी डिग्री मेरे ये रहा। So this point तो देखिए क्लास, एक बार वापस ड्रॉ कर देते हैं। ये आर्क कैसे आ गई, ये आर्क कैसे आ गई, ठीक है। ओके, नाउ इसे ज्वाइन कर दीजिए इस पॉइंट से। तो ये जो मेरा एंगल है, ये जो मेरा एंगल है, this angle will be 15 degree. ये एंगल मेरे बनेगा 15 डिग्री, ठीक है। तो देखिए क्लास, सबसे पहले बनाया 60, 60 से बनाया 30, 30 से बनाया 15 डिग्री। अगर आपको ये चीज समझ आ गई है तो फिर आपको कोई भी एंगल बनाने से नहीं रोक सकता है, ठीक है class. Now we are heading for the next question, that is construct the following angles. अगर कंस्ट्रक्ट करने हैं and verify by measuring them by a protractor. Protractor that is D की हेल्प से आपको इसको वापस मेजर करना है, ठीक है, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं बात करता हूं सबसे पहले 75। तो देखिए क्लास, 75 बनाने के तरीके। सबसे मैं पहले कहता हूं 75 का डबल होता है 150, that is 150 plus 0 divided by 2, ये बन जाएगा आपका 75 डिग्री। तो फिर सवाल आता सर हमने तो अभी 150 तो बनाया ही नहीं, अभी 150 तो पहले 150 बनाना सीखो, उसके बाद 75 आएगा। तो इससे अच्छा क्या कोई दूसरा तरीका है? चलो अभी देखते हैं। मैं आपको बताता हूं, 90 plus 60 divided by 2 is equal to 75। तो देखिए क्लास, मैंने आपको 90 सिखा रखा है, 60 सिखा रखा है। तो 90 और 60 डिग्री के बीच में जो एंगल बनेगा that will be 75, ठीक है। 90 और 60 का एवरेज लेते हो तो आपके पास आता है 150 by 2 and that will be 75 degree. तो मैं ये वाला फॉलो करूंगा, ठीक है। तो मैं ड्रॉ करता हूं line. Okay, so this is my ray, ये मेरा पॉइंट है। इस पॉइंट पे मुझे ड्रॉ करना है क्या, पहले तो 180 का आर्क ड्रॉ करते हैं। ये मैंने आर्क ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब मुझे बनाना क्या है, 90 और 60। तो आप देखना बेटा रेडियस चेंज नहीं करनी है, विद द सेम रेडियस। ये हो गया मेरे 60 डिग्री, ये हो गया मेरे 120 डिग्री, ठीक है। ये हो गया 60 डिग्री और ये हो गया 120 डिग्री, ठीक है। अब 60 तो मेरे काम आ जाएगा, और 60 और नाइन, 60 और 120 के बीच में क्या बनता है, 90 डिग्री। तो देखिए ये एक आर्क ऊपर, ये आर्क नीचे, दोनों आर्क ऊपर ड्रॉ करिए और इससे मेरे ड्रॉ हो गया 90 डिग्री। क्या ड्रॉ हो गया? इससे मेरे ड्रॉ हो गया 90 डिग्री। ओके, ये एंगल मेरे बन गया है 90 डिग्री का। कि कौन सा एंगल बन गया? 90 डिग्री का। अब 90 डिग्री आ गया, 60 डिग्री आ गया, तो अब मेरे में पॉइंट दूसरे पेन से मार्क करता हूं। ये मेरे पास 90 डिग्री है, ये मेरे पास 60 डिग्री है, ये पॉइंट 90 डिग्री है और ये पॉइंट 60 डिग्री है। तो देखिए क्लास, इन दोनों पॉइंट से मैं आर्क ड्रॉ करता हूं, इन दोनों पॉइंट से, एक इस पॉइंट से ड्रॉ किया और एक इस पॉइंट से ड्रॉ किया, तो ये दोनों आर्क मेरे यहाँ पे इंटरसेक्ट करी। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, इसको इससे ज्वाइन कर देता हूँ। ये मैंने इसको इससे ज्वाइन कर दिया। So class, this angle will be 75 degree. ये एंगल मेरे कितना बनेगा? 75 डिग्री बनेगा और ये एग्जैक्ट उसके बीच में बनेगा। कहाँ? 60 और 90 के बीच में एंगल बनेगा and that will be 75 degree. ठीक है क्लास, तो इस तरीके से हमारे 75 डिग्री हो गया है। Now we are heading for 105। चलिए अब बात करते हैं सर 105 किस किस के बीच में आ रहा है। 105 का डबल करेंगे तो ये आ जाएगा 210। तो दो सौ, वन एटी से तो बाहर मुझे जाने का इंटरेस्ट ही नहीं है। तो अब क्या करें, तो 105 के पास वाली वैल्यू कौन सी कौन सी पता है आपको? 105 के पास देखिए बेटा, आगे जाते हैं तो 120 पता है और पीछे जाते हैं तो 90 पता है। तो एक बार ऐसा करते हैं, 90 प्लस 120 डिवाइडेड बाय 2 कितना आएगा? 210 डिवाइडेड बाय 2 is equal to 105। इसका मतलब ये क्लियर है, 90 डिग्री और 120 डिग्री, 90 डिग्री और 120 के डिग्री के बीच में मेरे कौन सा एंगल बनेगा? 105। तो वापस वही, सबसे पहले क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ करते हैं। यहां पे मैंने कितना बनाया, 180 डिग्री का बना दिया आर्क। ठीक है, सो नाउ सबसे पहला पॉइंट, ये मेरा जीरो, इस जीरो पे मैंने बनाया ये with the same radius 60 degree और ये बन गया मेरे 120 डिग्री। अब मेरा 60 डिग्री का तो यहाँ पे क्या रोल आएगा, 90 डिग्री बनाने में काम आएगा। तो यहाँ पे देखिए बेटा, ये तीखा वाला कंपास ये रखूंगा मैं यहाँ पे और ये रखूंगा यहाँ पे। ये आर्क मैंने ऊपर ड्रॉ कर ली। तो देखिए क्लास, अब मैं ड्रॉ करूंगा यहाँ से, ये, ये बन गया मेरे 90 डिग्री। अब 90 डिग्री तो मैंने आपको इतनी बार समझा दिया है, तो I don't think कि आपको इसके अंदर कोई प्रॉब्लम रहेगी। ठीक है, ये 90 डिग्री हो गया। ओके, अब, अब देखिए ये 90 डिग्री एंगल और ये 60 डिग्री और ये 120, और 90 और 120 के बीच में अब हमें आर्क ड्रॉ करनी है। कहां से? 90 और 120 डिग्री के बीच में। तो देखिए क्लास, ये रहा मेरा 90 डिग्री, ये रहा मेरा 120 डिग्री, एक आर्क ऐसे और एक आर्क ऐसे। तो देखिए दोनों कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, दोनों मेरे यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। Just join this line to the centre, ये लाइन मैंने सेंटर से ज्वाइन कर दी, ठीक है। तो ये एंगल मेरे बन जाएगा 105 डिग्री। कितना बन गया? 105 डिग्री, ठीक है क्लास, 105 डिग्री मेरे आंसर आ गया है, ठीक है। Okay, now we are heading for 135। कितना बनाना है? 135। तो देखिए क्लास, सबसे पहले 135 का डबल कितना होता है? 270। ये तो मेरे 180 से ज्यादा आ गया तो मैं जाऊंगा नहीं। अब बात करते हैं सर 135 के आगे वैल्यू आती है 150 और 130 से पहले वैल्यू आती है 120। ये बेटा आपको भी थोड़ा दिमाग लगाना है, ऐसा नहीं है कि सर इससे पहले 121 भी तो आता है और 149 भी तो आता है। अरे 149 बनाओगे कैसे? अब सवाल आता है सर 150 कैसे बनाएंगे? सवाल आता है सर 120 तो मैं बना लूंगा, 150 कैसे बनाऊंगा? तो देखिए 150 के लिए भी दिमाग लगाइए, 120 और 180, ठीक है। तो देखिए क्लास, सबसे पहले मैं करूंगा 120 प्लस 180, इन दोनों का सम होता है मेरे पास 300 और इसका हाफ आ जाएगा 150 डिग्री, ठीक है। ये आ गया मेरे पास 150 डिग्री। अब मैं क्या करूंगा, 120 degree plus 150 degree divided by 2 is equal to 270 divided by 2 is equal to 135 degree. तो क्लास ये चीजें ध्यान रखें, ये अगर आपको समझ आ गया तो बहुत इजीली आप ड्रॉ कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं वापस एक रे ड्रॉ करता हूं, ये हो गया मेरे पॉइंट ओ, थोड़ा सा आपको विजिबल रहे ऐसा करते हैं। ओके, जस्ट वेट, ओके ना ये मेरा, तो मैं यहाँ पे क्या करा मैंने, ये बना दिया मैंने, ठीक है। तो क्लास देखिएगा इस बार क्या करना, इस लाइन को थोड़ा सा ऐसे एक्सटेंड कर देना, थोड़ी स्ट्रेट नहीं बनी, इस लाइन को ऐसे थोड़ी एक्सटेंड कर लेना, इससे होगा क्या, ये आपका 0 डिग्री हो जाएगा और ये आपका 180 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि इस बार आपको 180 डिग्री की जरूरत है, इसलिए मैं के पिछली, अ, लाइन ड्रॉ करी है, ठीक है। तो देखिएगा ये हो गया मेरा 60, ये हो गया मेरे 120, और यहाँ पे जब ड्रॉ करूंगा तो ये 180 एग्जैक्ट इस पे ही आएगा, ठीक है, लेकिन आपको पता है पहले से। तो देखिए क्लास, सबसे पहले 120 और 180, सबसे पहले देखिए बेटा ये मेरा 0 डिग्री है, ये मेरा 180 डिग्री है, ध्यान रखना, और ये मेरा सेंटर है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, ये मैंने आर काटी किसकी, 120 की, और ये मैंने आर काटी 180 की। तो ये मेरा दोनों पॉइंट कहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है, यहाँ पे। तो जब मैं इस लाइन को ज्वाइन करता हूं तो ये बेटा मेरा एंगल, अब देखिए क्लास सुनना, मेरा एंगल कौन सा बना है, ये वाला? बिल्कुल नहीं, कौन सा बना है, ये वाला, क्योंकि 0 डिग्री कहाँ है ये, तो 0 से यहां तक मेरे हो गया 150 डिग्री, ये कितना हो गया 150 डिग्री। ओके, अब मुझे क्या करना है, 120 और 150 से लेना है एंगल, कितना कहां से लेना है, 120 और 150 से एंगल को उठाना है। तो देखिए क्लास, ये उठाया मैंने 120 से और ये उठाया मैंने 150 से, ये उठाया 120 से और ये उठाया 120 से। Now just join these points. तो ये जो मेरा एंगल बन जाएगा, ये जो मेरा एंगल बनेगा, this angle will be 135 degree. कितना बना, 135 डिग्री। Is it fine बेटा? ये एंगल मेरे बना है 135 डिग्री, ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं, तो देखिए क्लास, हमने कौन से कौन से एंगल बना लिए, देखते हैं एक बार। 75 डिग्री एंगल बना लिया, 105 डिग्री एंगल बना लिया, 135 डिग्री एंगल बना लिया, ठीक है। Now we are heading for the last question of the exercise. ये हमें कह रहा है construct an equilateral triangle and justify their construction. Construct an equilateral triangle. Okay, तो आपको पता है बेटा इक्विलेटरल ट्राइंगल के अंदर हमारे पास क्या होता है, ऑल द एंगल्स आर 60 डिग्री। सारे एंगल्स क्या होते हैं हमारे पास, 60 डिग्री होते हैं, and all the sides are equal. तो अब हम यहाँ पे एंगल के साथ डील कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे एंगल वाला कंसेप्ट यूज में लेंगे। कैसे, देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ करते हैं। सपोज कीजिए ये लाइन मेरे पास कितने 4 सेंटीमीटर या 5 सेंटीमीटर कंसीडर कर लीजिए। अब आपको पता है इक्विलेटरल ट्राइंगल के सारे एंगल्स कितने होते हैं, वर्टेक्स एंगल सारे एंगल्स कितने होते हैं बेटा, साइड्स भी बराबर होती है, ये भी 60 डिग्री।
ये भी 60 डिग्री और ये भी 60 degree. Angle A, angle B, angle C is equal to, all angles are equal and they will be equal to 60 degree. AB is equal to BC is equal to AC, all three sides will be equal. तो अब मैं क्या करूंगा, मैं यहां पे बनाऊंगा 60 डिग्री, ये आर्क कट की और ये होगी मेरे 60 डिग्री, ठीक है। यहां पे भी आर्क ड्रॉ करेंगे तो देखिए क्लास, यहां पे अब 0 डिग्री कहाँ है, यहां पे इसका 0 डिग्री यहां पे था, इसका 0 डिग्री, क्योंकि इसकी लाइन यहां पे है और इसकी लाइन इधर है, तो ये मैंने कट किया तो ये हो गया मेरे 60 degree. Okay, now just join these line, ठीक है। ये लाइन देखो मैंने इसको एक्सटेंड कर दीजिए, आपको जितना एक्सटेंड करना है कर दीजिए, और इसको भी एक्सटेंड कर दीजिए, ठीक है, ओके, ठीक है। इसको मैंने यहां एक्सटेंड किया, इसको भी मैंने यहां एक्सटेंड किया। अब देखिए क्लास, ये आपको 60 डिग्री लेना है, ये आपको 60 डिग्री लेना है। जब आप इसे कैलकुलेट करोगे तो ये आपके 60 डिग्री झक मार के 60 डिग्री ही आएगा, अपने आप ये 60 डिग्री ही आएगा। आप चाहे तो इसे कंपास से चेक कर लीजिएगा, और अगर अगर जब आप चेक करोगे, अब जब आप चेक करोगे, ये मेरा ए है, ये मेरा बी है और ये मेरा सी है, तब आप जब आप इन तीनों साइड को, अगर आपने इसको 4 सेंटीमीटर लिया है तो ये भी आपके, ये अगर 4 सेंटीमीटर है तो ये भी आपके 4 सेंटीमीटर ही आएगी और ये भी आपके 4 सेंटीमीटर ही आएगी। जब आप पेंसिल स्केल से और कंपास की हेल्प से पेपर पे ड्रॉ करोगे तो तीनों साइड इक्वल आएगी, तीनों एंगल 60 डिग्री आएंगे। तो ये अपना प्रूफ करता है क्या कि ये मेरा इक्विलेटरल ट्रायंगल है। अब सवाल आता है कि सर ये एंगल 60 डिग्री कैसे आया? वैसे आप सबको पता होना चाहिए कि बेटा ट्रायंगल के सभी एंगल्स का सम कितना होता है, 180 डिग्री। अब आपने एंगल बी और सी, ये आपने 60 डिग्री बनाया, ये भी आपने 60 डिग्री बनाया, तो आपके पास ऑब्वियस सी बात है कि sir angle A is equal to 180 minus 120 is equal to 60 degree, ये अपना आप 60 डिग्री आया है। ठीक है class, with this we have completed this exercise. हमने हमारे कंस्ट्रक्शन की एक्सरसाइज 11.1 कंप्लीट कर ली है। If you like our videos please tell your friends to join our classes, that is Jagriti online classes. Time to say goodbye, take care.